नमस्कार, जय हिंद मेरे दोस्तों। तो आप ये जो पीछे वीडियो देख रहे हैं जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला दंदनाता हुआ चल रहा है, ये कुछ और नहीं, ये मुंबई और नवी मुंबई को जोड़ने वाला आधुनिक भारत और विकसित भारत की पहचान अटल सेतु है। और आज के इस वीडियो में हम इसी अटल सेतु की बात करेंगे जिसे हम मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक के नाम से जानते हैं। और हाल ही में 12 जनवरी को प्रधानमंत्री मोदी ने जिसका उद्घाटन किया है, भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल है जो मुंबई और नवी मुंबई के बीच की दूरी को दो घंटे की जगह केवल 20 मिनट के ऊपर ले आया है। 20 करोड़ बीस हजार करोड़ रुपए से बनी ये परियोजना, 21.8 किलोमीटर लंबा ये पुल, जिसमें से अकेला साढ़े सोलह किलोमीटर जो ये पुल है वो समंदर के ऊपर बना हुआ है। लगभग साढ़े पांच किलोमीटर जमीन पे है और साढ़े सोलह किलोमीटर ये पुल जो है वो समंदर के ऊपर बना हुआ है, समुद्री लहरों के ऊपर बना हुआ है। जापान के साथ सहयोग से हमने इस पुल को बनाया है। इसमें सौ परसेंट इन्वेस्टमेंट में से अस्सी परसेंट इन्वेस्टमेंट वो जापान की है और बीस परसेंट इन्वेस्टमेंट वो भारत की है। सिक्स लेन से बना हुआ और एक तरफ जाने का इसका जो टोल है वो ढाई सौ रुपए है। अगर एक तरफ जाते हैं, दोनों तरफ आप जाते हैं तो तीन सौ पिचहत्तर रुपए है। रोज इस पर अब दस मिलियन लीटर जो है पेट्रोल बचेगा। सौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति है और सत्तर हजार व्हीकल डेली इसके ऊपर से गुजरेंगे। और क्योंकि सफर जो है कम हो गया है तो डेली इस पर आपका हजारों जो है लीटर पेट्रोल जो है वो बचेगा। जैसे यहां पर बताया मैंने, एक साल में लगभग दस मिलियन लीटर जो है पेट्रोल की जो है बचत इसके माध्यम से होने वाली है। तो सबसे पहले शुरुआत इस खबर से करते हैं, Mumbai to Navi Mumbai in twenty minute as India's longest sea bridge open, कि भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल खुल गया है और मुंबई और नवी मुंबई के बीच की दूरी अब केवल और केवल 20 मिनट रह गई है। और सबसे पहले इस ब्रिज का एक थ्री डी पिक्चर के साथ हम देखते हैं कि वास्तव में ये कहां से कहां तक बनाया गया है। तो देखिए, मुंबई और नवी मुंबई को ये कनेक्ट करता है ये पुल। अगर मैं बात करूं मुंबई और नवी मुंबई को समझते हैं पहले, आपको पता है मुंबई जिसे भारत की आर्थिक राजधानी बोला जाता है, इकोनॉमिक कैपिटल बोला जाता है, ये अरब सागर में समंदर के किनारे बसा हुआ एक शहर है और सात द्वीपों पर बसा हुआ है, सिटी ऑफ सेवन आइलैंड के नाम से भी जानते हैं। इसमें जो मुंबई वाला इलाका है, ठीक है, जो पुराना हिस्सा है वो आप लोगों का इस प्रकार से अरब सागर में आगे की तरफ निकला हुआ है, ये चोंच सी निकली हुई है, इसी के ऊपर मुंबई बसा हुआ है। और यहां पर आप बिल्कुल टिप पर देख रहे होंगे, ये गेटवे ऑफ इंडिया है यहां पर। अब देखिए, क्योंकि ये समंदर के किनारे है तो मुंबई शहर जब बढ़ा, जब इसमें पॉपुलेशन बढ़ी, जनसंख्या बढ़ी, तो ये समंदर की तरफ तो बढ़ नहीं सकता, इधर पानी में तो लोग गिरेंगे नहीं, तो ये इस तरफ कोस्ट की तरफ बढ़ने लगा। और मुंबई का पार्ट बी, जिसे नवी मुंबई बोलते हैं, वो इस तरफ जो है आप लोगों का डेवलप हो गया। अब ये जो नवी मुंबई और मुंबई के बीच में आप ये देख रहे हैं, ये पानी वाला हिस्सा है, ठीक है, ये आप लोगों का अरेबियन सी का वाटर है। अब जो लोग मुंबई से नवी मुंबई की ओर आएंगे, अभी तक उनको इस प्रकार से घूमकर आना पड़ता था, आप लोगों का कई किलोमीटर चल के ऐसे घूमकर आना पड़ता था। लेकिन अब क्या किया गया है, ये मुंबई नवी मुंबई को सीधा कनेक्ट कर दिया गया है यहां से इस प्रकार से, और यही है आप लोगों का अटल सेतु या मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक जिसको हम लोग बोल रहे हैं। आप यहां पर देख सकते हैं, इसको हम इस एनिमेशन में देखते हैं, ठीक है, कि यहां पर मुंबई के अंदर एक जगह है सिवरी, और इधर आप लोगों का नावा शेवा या चिरले जो कि नवी मुंबई के अंदर जगह है, इसको हम डायरेक्ट इस ब्रिज के द्वारा कनेक्ट कर रहे हैं। अब इसका नाम रखा गया है अटल सेतु, ये तो हमारे जो है भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर, लेकिन इसको ट्रांस हार्बर सी लिंक क्यों बोलते हैं? तो देखिए, हार्बर का मतलब होता है बंदरगाह, और आपको पता होगा मुंबई के अंदर भारत के दो प्रमुख बंदरगाह हैं, एक का नाम है मुंबई पोर्ट जो कि पुराना है, और एक आर्टी एक नेचुरल पोर्ट है, जबकि दूसरा भारत का सबसे बड़ा आर्टिफिशियल पोर्ट जिसका नाम जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है, जिसे नावा शेवा भी बोला जाता है क्योंकि नावा शेवा नाम की जगह पर है, ठीक है। तो ये जो नावा शेवा या जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है, ये नवी मुंबई की तरफ है, और मुंबई पोर्ट जो है वो आप लोगों का पुराने मुंबई की तरफ है। तो इन दोनों बंदरगाहों को भी ये आपस में कनेक्ट कर रहा है, इसलिए इसको ट्रांस हार्बर सी लिंक के नाम से जाना जाता है। ये बात कई लोगों को पता नहीं होगी। अब देखो, इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। देखिए, एक चाय बनाने वाला आज जो है देश की सबसे बड़ी परियोजना का उद्घाटन कर रहा है, और साथ में एक ऑटो वाला है, एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे ऑटो चलाते थे, आज महाराष्ट्र के सीएम बन चुके हैं, और एक चाय वाला देश का पीएम बन चुका है। बराबर में आप लोगों के डेप्यूटी सीएम साहब हैं देवेंद्र फडणवीस जी महाराष्ट्र के, और उसके बाद चौहान साहब। और ये देखिए, ये व्यक्ति पर नजर डालिए, ये कहाँ का है? ये जापानी का व्यक्ति है, जापानीज है। और इस बात का मतलब ये साफ तौर पर दिख रहा है कि ये परियोजना जापान के सहयोग से बनाई गई है, और इसीलिए नरेंद्र मोदी ने जब इसका उद्घाटन किया तो अपने खास दोस्त, देखिए नरेंद्र मोदी का लंगोटिया दोस्त की तरह से था एक शिंजो एबे। शिंजो एबे अभी इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन नरेंद्र मोदी के बड़े खास दोस्त थे ये।
इन्हीं के टाइम पे ये परियोजना जो है जापान ने फंड की थी। 2016 में उन्होंने इस परियोजना को फंडिंग शुरू करी थी और 2018 में इसके ऊपर काम शुरू हो गया था। तो शिंजो एबे को खास तौर पर याद किया गया। और देखिए शानदार नजारा, आधुनिक भारत की पहचान, आधुनिक भारत की झगल झलक आपको दिख रही है इस मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक यानी कि अटल सेतु के अंदर। चलिए अब देखिए थोड़ा सा निर्माण का लंबा सफर देख लेते हैं। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में जवाहरलाल नेहरू ने सपना देखा, लेकिन सपना सपना ही रह चुका क्योंकि फंड उतना ज्यादा सरकार के पास था नहीं। उसके बाद 2006 में मनमोहन सरकार ने इसके लिए निविदाएं निकाली, ठीक है, और जब निविदाएं इसके लिए निकाली गई यानी कि बिड लगाई गई, बिड मांगी गई, तो बहुत सारी कंपनियों ने बिड की, लेकिन अनिल अंबानी की रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने इसके लिए फाइनल किया। लेकिन उस समय मुकेश और अनिल का आपस में झगड़ा चल रहा था, दोनों भाइयों का बंटवारा चल रहा था, इसलिए उसके बाद जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है वो थोड़ी सी ठंडे बस्ते में चली गई, तो परियोजना भी ठंडे बस्ते में चली गई। और उसके बाद एंट्री होती है जापान की। नरेंद्र मोदी आते हैं 2016 में, जापान के साथ बात करते हैं, शिलान्यास करते हैं इस पुल का, और 2018 में इस परियोजना पर काम शुरू हो जाता है। और लगभग छह वर्ष के बाद 2024 में देश की शान, आन बान, हमारा अटल सेतु हमें मिल चुका है। अब देखिए अगर मैं अटल सेतु की बात करूं, 21.8 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, जिसमें से साढ़े सोलह किलोमीटर अकेली समुद्री लहरों के ऊपर यह पुल है, साढ़े पांच किलोमीटर जमीन के ऊपर और 17,840 करोड़ इस परियोजना के ऊपर टोटल खर्चा आया है। और केवल और केवल आप देखेंगे कि ये 21.8 किलोमीटर लंबा पुल जो है 20,000 करोड़ रुपए की लागत से बना है। कई लोग इसमें यह भी कह रहे हैं कि भाई 20,000 करोड़ रुपए खर्चा करने की जरूरत क्या थी इस परियोजना के ऊपर। तो देखिए ये मुंबई शहर है, इसे सपनों का शहर कहते हैं, और इस शहर में पैसे की कोई न, कमी नहीं है, लेकिन लोगों के पास टाइम की कमी है। मुंबई में पैसे की कमी नहीं है, टाइम की कमी है लोगों के पास, क्योंकि लोग घंटे घंटे जामों के अंदर फंसे रहते हैं। और मुंबई में जाम का कारण यह है कि मुंबई में आप अगर देखोगे, मैंने अभी आपको तस्वीर दिखाई थी कि मुंबई जो है वो तीन तरफ से समंदर से घिरा हुआ है। यहां पर आप मुंबई को देखेंगे और आप सब, और हर आदमी को मुंबई के अंदर सी फेसिंग घर चाहिए, समुद्र के सामने चाहिए कि सुबह उठते ही मैं दातुन करूं तो सामने मुझे समंदर दिखाई दे, ठीक है। अब समंदर की तरफ आप रोड बना नहीं सकते, तो मुंबई में रोड केवल और केवल कहां से हैं, बीच से हैं, मतलब वन साइडेड है। आप बाकी बड़े शहरों के अंदर देखेंगे, जैसे दिल्ली में चले जाओ, रिंग रोड है चारों तरफ, आपने देखा है रिंग रोड। दिल्ली में क्या है कि भाई रिंग रोड से हम ट्रैफिक को क्या कर देते हैं, डाइवर्ट कर देते हैं, यहाँ रिंग रोड नहीं बना, ठीक है, सारे रोड बीच से ही हैं और इसीलिए यहाँ पर जाम लग जाता है। और इसीलिए ट्रेनों के अंदर, बसों के अंदर मुंबई में घंटों जाम लगे रहते हैं। और जाम को कम करने के लिए, टाइम के लिए मुंबई का आदमी पैसा देने को तैयार है, वो कहता है पैसा ले लो, टाइम दे दो बस मुझे किसी तरीके से। तो ये पैसा उस टाइम के सामने कुछ भी नहीं है। और मुंबई देश की व्यापारिक आर्थिक राजधानी है, दो दो बंदरगाह है यहाँ पर, ठीक है ना, ट्रेड बहुत सारा होता है, तो इसके लिए कहीं ना कहीं ये कंपनसेट जरूर करेगी इसकी कीमत। छह लेन का हाईवे है।
तीन लाइन एक तरफ, तीन लाइन एक तरफ और इमरजेंसी के लिए एक एक एक्स्ट्रा लाइन। देखिए one two three, one two three, और ये जो है आपकी साइड में एक्स्ट्रा इमरजेंसी जो है लाइन, ये भी इसके अंदर बनाई गई है। अटल सेतु मुंबई में क्या बदलेगा, ये देखो, एक तो मुंबई से नवी मुंबई, नवी मुंबई से आप पुणे जा सकते हो, आगे साउथ इंडिया में बेंगलोर जा सकते हो। यहां का सफर जो है बहुत कम कर देगा, दो घंटे कम कर देगा। पहले दो घंटे लगते थे, अब पंद्रह से बीस मिनट में आप पहुंचेंगे नवी मुंबई, और उसके बाद आगे दक्षिणी भारत में भी जा सकते हैं। ठीक है, रोज एवरेज एक गाड़ी का पांच सौ रुपए पेट्रोल बचेगा आप लोगों का। कितना? पांच सौ रुपए का जो है पेट्रोल आपका बचने वाला है। तो देखिए पहले है आप लोग सफर करके आते थे लगभग पचास साठ किलोमीटर का, अब एवरेज मान के चलें कि भाई आपका दस से पंद्रह रुपए, अगर मान लो ट्रक बस सबका एवरेज लिया गया, अगर ये भी लगाएं तो पहले साढ़े सात सौ आठ सौ रुपए का पेट्रोल लगता था, अब बीस किलोमीटर आप आएंगे तो कहीं ना कहीं वही ढाई सौ तीन सौ रुपए का पेट्रोल लगेगा। तो सीधे सीधे पेट्रोल है, आप लोगों का टाइम भी बच रहा है। और मुंबई बंदरगाह और जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, भारत के दो बंदरगाहों को ये आपस में कनेक्ट करेगा, तो ये भी एक शानदार बात है। अटल सेतु से राह होगी आसान, सत्तर हजार लोग डेली सफर करेंगे, चार सौ कैमरे बिल्कुल एकदम चकाचक सीसीटीवी कैमरे लगाए हुए हैं, ठीक है ना। कोई भी ओवर स्पीडिंग करता हुआ मिलेगा फौरन उसको धर लेंगे, फौरन चालान वलान काट देंगे, ठीक है। पुलिस वाले बिल्कुल रेडी रहेंगे यहां पर, लेकिन कैमरे के अंदर खड़ा कोई नहीं होगा वहां पर, सब कंप्यूटराइज्ड है, सीधा चालान आपके घर पहुंचेगा। पुलिस की पैनी नजर कैमरे के माध्यम से इसके अंदर लगेंगी, सेंसर वाले कैमरे हैं और सौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति सीमा के साथ यहाँ गाड़ियां चलेंगी। लेकिन आपको एक बात पता है, हिंदुस्तान के अंदर पैसे की कमी नहीं है और मुंबई में तो बिल्कुल नहीं है। अब देखना सौ किलोमीटर की जगह लोग यहाँ डेढ़ सौ और दो सौ से और कई भगवान को प्यारे भी हो जाएंगे। जो अमीर बाप की औलाद है ना, यहाँ पर बहुत जो है यहाँ पर मरेंगे या ऐसी तैसी करवाएंगे। तो उनसे मेरे पहले ही है भाई, अपने बाप के जो पैसे को जो है मिसयूज मत करना, और जो है अपनी जान से बड़ी कीमत नहीं है, नहीं तो माँ बाप हमेशा रोते रह जाएंगे। तुम केवल और केवल कुछ मौज मस्ती के लिए उनके आंखों में हमेशा के लिए आंसू छोड़ जाओगे। तो अमीर बाप की औलाद के लिए मेरा एक जो है थोड़ा सा पहले से ही ज्ञान में दे देता हूं, आप लोगों को सलाह दे देता हूं, मानो तो ठीक, ना मानो तो तुम्हारी मर्जी। देखिए दूसरी बात, पक्षियों की सुरक्षा के लिए यहाँ साउंड बैरियर लगाए गए हैं कि तेज जो वाहनों की आवाज है उससे पक्षियों को नुकसान ना हो। पर्यावरण का बड़ा ध्यान रखा गया है, एनवायरमेंट फ्रेंडली है पूरा का पूरा, पर्यावरण के लिए साउंड बैरियर लगाए गए हैं। और ब्रिज पर एडवांस लाइटिंग है जो केवल और केवल ब्रिज के ऊपर फोकस करेगी, ब्रिज के ऊपर लाइट पड़ेगी केवल और केवल, ठीक है ना। साइड में आप ये जो ब्लैक देख रहे हैं समंदर है, रात के नजारे में ये काला रंग का जो दिख रहा है ये समंदर है, और समंदर के अंदर ये लाइट नहीं पड़ेगी, जिससे समुद्री जीवों को इस लाइट की वजह से कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। केवल और केवल ये आपकी लाइट है इस ब्रिज के ऊपर जाएगी, पानी के अंदर नहीं जाएगी। तो समुद्री जीवों और पक्षियों का ध्यान रखा गया। अब देखो मेन सभी की नजर इस पे है कि भाई टोल, तो देखिए अगर हम साधारण कारों की बात करें तो वन साइड ढाई सौ रुपए और दोनों साइड तीन सौ पिचहत्तर रुपए का टोल लगने वाला है। लेकिन आप कहेंगे इतना ज्यादा टोल है, तो पहली बात तो देखो पैसा पांच सौ रुपया तुम्हारा कार का पेट्रोल बच रहा है, और दूसरा बात मैंने कहा पैसे से ज्यादा कीमती टाइम है मुंबई के लोगों को, तो टाइम और पैसे के आगे देखें तो तीन सौ पिचहत्तर कुछ नहीं है।
रोज सफर करने वाले साढ़े बारह हजार रुपए का मंथली पास ले सकते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा बड़े व्हीकल्स की बात करें, थोड़े से मिनी बस हैं चार सौ रुपए हैं, बस आठ सौ तीस रुपए, ठीक है। बड़े ट्राले वगैरह होते हैं तेरह सौ, ओवर साइज व्हीकल पंद्रह सौ अस्सी, वन साइड का बता रहा हूं, टू साइड यहां पर जो है आप लोग इसका डबल करके देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेना बंबई जाना हो तो। और ये शेवरी नावा सेवा को आपस में क्या कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है। अब इसमें दिक्कत क्या है, जो इसके अंदर विवाद का विषय क्या बना है कि इसके ऊपर टू व्हीलर और ऑटो वाले जो हमारे गरीब भाई हैं ना, उनको नहीं चलाने का जो है परमिशन है। अब इससे दो धड़ों में बट गई दुनिया, मुंबई के लोग, भारत के लोग के कह रहे हैं जी ये तो अमीरों का हाईवे है, गरीबों का तो है ही नहीं, इस पर तो केवल अमीर अमीर आदमी चलेगा, ऑटो वाला कहाँ चलेगा तो और टू व्हीलर वाला कहाँ चलेगा। तो देखिए सबसे पहली बात अगर मैं बात करूं, ये बात बिल्कुल सही है, भारत देश जो है इसमें आम आदमी की पहले सुनी जानी चाहिए और आम आदमी को सुविधा नहीं मिली तो ये पुल किस काम का। लेकिन इसमें एक महत्वपूर्ण बिंदु और है, देखिए इस परियोजना को बनाने में हमको बीस हजार करोड़ रुपए लगे, साठ साल का इंतजार था ये, ठीक है। और मुंबई के अंदर इस परियोजना को प्रमुख रूप से बनाने का कारण था बिजनेस को सपोर्ट करना, व्यापार को सपोर्ट करना, ठीक है। और ट्रैवलिंग जो है हमारी रोजमर्रा का सामान इधर से उधर जाता है, ठीक है ना, गुड्स जो है हमारी वो इधर से उधर जाती हैं, उनका ट्रांसपोर्ट होता है, उसको पहले कम करना जरूरी है क्योंकि उससे हमारा बहुत सारा पैसा बचेगा, ठीक है। और एक बार जब हम इसके ऊपर जो रिकवरी होगी लोन की, जो हमने जापान से लिया, उस लोन की रिकवरी होगी टोल के द्वारा। एक बार जब टोल वगैरह वसूल लिया जाएगा उसके बाद आम लोगों को भी इसके ऊपर सफर करने की आजादी होगी। और दूसरी बात, अभी आम आदमी अगर इस पे चलेगा तो देखो टोल सरकार लेगी, टोल नहीं लेगी तो पैसा कहां से लाएगी, ठीक है। सरकार ऐसा थोड़ी है कि आरबीआई जो है जितना नोट छापे उतना छाप सकता है, बिल्कुल लेना पड़ेगा जनता से। लेकिन अभी आप अगर मान लीजिए आम आदमी इस पे सफर करेगा तो सरकार को टोल लेना पड़ेगा और आम आदमी के ऊपर टोल का असर पड़ेगा, फिर उस तरीके से बुरा हो जाएगी सरकार। फिर दूसरी बात, एक चीज और है, अभी इस पर व्हीकल्स की स्पीड तेज है और आम आदमी मोटरसाइकिल ऑटो वाला अगर जाएगा तो भाई दुर्घटना की संभावना भी इसके ऊपर अधिक रहेगी। तो अभी उनको अवॉइड किया गया है, भविष्य में इसको जो है खोला जा सकता है और उसके बाद फिर कोई दिक्कत नहीं है, भारत का आम आदमी हो चाहे खास आदमी हो, सब इसके ऊपर सफर करेंगे। और ये सामने आपको दिखाई दे रहा है मेरे भारत के, मेरे आधुनिक भारत की तस्वीर, मेरे आधुनिक भारत की झलक, अटल सेतु। तो इस वीडियो में द्वारा, इस वीडियो में दी गई, मेरे द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी, शानदार लगी ना, तो एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक लाइक का बटन एक बार जरूर जो है हिट कर दीजिएगा। ऐसे ही वीडियो जरूर लेकर आऊंगा, फिर लेकर आऊंगा और हमेशा लेकर आऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।